हेलो गाइस, गुड आफ्टरनून। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। और आज हम बनाने वाले हैं एक Flower Pot, या फिर हम बोल सकते हैं एक डेकोरेशन की तरह भी हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो डेकोर आइटम बनाएंगे बहुत ही प्यारा सा। तो चलो बना, बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने एक Balloon ले लिया है जो कि गोल है, और इस पर मैंने ये फेविकॉल लिया है। फेविकॉल में मैंने थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको थोड़ा सा पतला कर लिया है फेविकॉल को, और इस पर मैं न्यूज़पेपर पूरे पे चिपका दूंगी। तो इस पर मैं पूरा कवर कर दूंगी इसको न्यूज़पेपर से, इस तरीके से चारों तरफ। तो ये जो मैं बनाने वाली हूँ ना Flower Pot जो बना रही हूँ मैं, एक्चुअली मैंने ये myintro पे देखा था और myintro पे ये मिल रहा है सेवन फिफ्टी का, ठीक है। तो मेरे को मतलब मैंने पहले भी कई सारे Flower Pots बनाए मैंने इसी तरीके से, तो मैंने सोचा मैं बनाती हूँ ऐसे ही, और लेकिन मैंने कलर कॉम्बिनेशन थोड़ा बस चेंज किया है इसका, और पूरा वरना ये मैंने myintro से ही कॉपी किया है। तो और घर पे बनाना बहुत ही आसान है और अपना मतलब कि बहुत ज़्यादा मजबूत भी है। तो बस मैं इसी तरीके से इस पर, तो ये जो है ना न्यूज़पेपर, इसकी मैं तीन चार चार पाँच लेयर लगाऊंगी। तो अब ये फर्स्ट लेयर लगी है और इस तरीके से पूरा मैं इसको चिपका दूंगी। Balloon को इसी तरीके से पूरा कवर कर देंगे। तो एक खाली एक ही लेयर ना लगाएं, इस पर तीन चार लेयर लगाएं। तो मतलब प्रॉपर अभी ये मैं लास्ट लेयर लगभग लगा रही हूँ। तो इसी तरीके से मैं पूरा इसको कवर कर दूंगी। तो मैं लगभग इस पर पा-, पाँच, पाँच लेयर लगा चुकी हूँ, ये छठवीं लेयर लगा रही हूँ। तो और मैंने फिर इसको ना लगाने के बाद ओवरनाइट इसको सूखने दिया, और या फिर आप इसको दो, दो चार चार घंटे के लगभग इसको छोड़ दें, क्योंकि ज-, जितना अच्छे से सूख जाएगा ना उतना ही ये अच्छे से मतलब टाइट, अ, शेप पकड़ लेगा प्रॉपर। अगर आपने ये जल्दी फोड़ दिया तो ये पिचक जाएगा, फिर ये शेप में प्रॉपर नहीं आएगा। तो देखो मैंने ओवरनाइट इसको सूखने के लिए रख दिया था और फाइनली ये अच्छे से सूख चुका है, आप लोग देख सकते हैं। तो अभी मैं इसको एक गोल, अ, शेप में कट कर दूंगी ऊपर से। तो ये देखो बहुत अच्छी शेप आई है और देखो एकदम टाइट भी है। तो बस अभी कर देती हूँ कट इसको।
और अब इसकी बैक साइड में इस, जिससे कि ये प्रॉपर जब हम रखें तो ये लुढ़के ना, इसीलिए इसको नीचे से दबा के इस तरीके से दबा के, और देखो इसको मतलब ये कितना भी आप इसको धक्का दो ये गिरेगा नहीं। तो इस तरीके से इसको नीचे बेस दे देंगे। तो ये देखो ऊपर इसका मैंने थोड़ा सा कट कर दिया है क्योंकि मैं इस पर लगाने वाली हूँ ये बॉटल कट करके ऊपर की ऊपर की शेप देने के लिए। तो मैंने एक बॉटल है ये कोल्ड ड्रिंक की, ये ले ली है और इसको मैं ये आगे से भी थोड़ा सा कट कर दूँगी। तो फाइनली ये भी कट हो गई है, ये देखो इस तरीके से। तो प्रॉपर ये थोड़ी ऊंची नीची है तो प्रॉपर इसको शेप में ले लूँगी। तो ये जो नाइफ़ है ना कार्डबोर्ड कट करने वाला, मेरा ये भी टूट गया है, आप लोग देख सकते हैं नीचे टुकड़ा टूटा हुआ पड़ा है और अभी ये ज़रा सा रह गया है बस, तो मैं इसी से काम चला रही हूँ क्योंकि अभी मैं मार्केट भी नहीं जा सकती थी। तो ये देखो फाइनली हो चुका है ये। और अब हम क्या करेंगे, इसको इस तरीके से नीचे से जगह जगह पे कट कर लेंगे और इनको हम इस तरीके से दबा के थोड़ा सा खोल देंगे इनको, देखो इस तरीके से। और बस अब इसके ऊपर रख देंगे तो हमारी शेप बन के प्रॉपर तैयार हो गई है। और इसको भी मैं ये टेप से चिपका दूंगी। तो पहले तो मैं इसको नीचे, ये जैसे मैंने ऊपर ये इसका ऊपर से जो कट किया था ना इसका फेस, तो क्या था कि वो पेपर ना दिख रहे थे जो मैंने लेयर लगाई थी, तो पहले उसको कवर कर देती हूँ पूरा। और अब ऊपर से मैं ये बॉटल से ये रख दूँगी और चारों तरफ इसको अच्छे से लगा देंगे। और ये जो बॉटल है ना इसको पूरा मैं टेप से ही ढक दूंगी, जिससे कि जब मैं ये वाइट सीमेंट लगाऊंगी तो वो इस पे जो पेपर जो मैं ये टेप लगा रही हूँ इसके थ्रू ये चिपक तब भी जाएगी पूरे पे। तो इसीलिए मैं पूरी बॉटल को इसी से टेप से ही ढक ढकने वाली हूँ। फाइनली बॉटल को तो मैं सॉरी इसको मैंने पूरा कवर कर दिया है जो मैंने बॉटल लगाई थी। और अभी मैंने ले लिया है वाइट सीमेंट और ये फेविकॉल का एक घोल पेस्ट बना लिया है और इसको मैं इस पर लगाऊंगी। तो आप चाहें तो ग्लव्स पहन लें। तो सबसे ज़्यादा हाथ वैसे वाइट सीमेंट से सर्दियों में फटते हैं, गर्मियों में तो इतने ज़्यादा नहीं फटते हैं। तो मैं बिना ग्लव्स के काम कर रही हूँ। तो प्रॉपर मैं इस पर इसी तरीके से पूरे पे वाइट सीमेंट लगा दूँगी, पूरा कवर कर दूँगी। तो इस पर एक साथ तो लगने वाली है नहीं क्योंकि थोड़ा गीला रहता है ये, तो इसीलिए मैं इस पर दो तीन बार में वाइट सीमेंट लगाऊंगी। तो बहुत ज़्यादा भी नहीं लगती है इस पर, लेकिन जैसे अभी मैंने तीन चम्मच के करीब घोली थी बस, और इसमें एक चम्मच डाला था फेविकॉल और प्रॉपर इसको पूरा देखो ये कवर हो गया है। लेकिन अब मैं नीचे की साइड भी इसकी कवर कर दूंगी ये पूरा।
तो बस इसी तरीके से इसको पूरा कवर कर देंगे। फिर इसको मैं सूखने के लिए रख दूँगी। तो बहुत ज़्यादा देर नहीं, दो घंटे में काफ़ी कुछ सूख जाएगा। दो घंटे बाद फिर से लगा दें एक और लेयर इसकी। तो बस इसी तरीके से तैयार कर लें। ये सूख चुका है, लेकिन अभी हम इसको ऊपर, ये ऊपर की जो साइड है आप लोग देख सकते हैं, जो हम बोल सकते हैं इसका मुंह, उस पर उसको प्रॉपर शेप नहीं आई है अभी। तो अंदर की साइड जहाँ तक हमारी उंगली जाएगी वहाँ तक भी मैं अंदर वाइट सीमेंट लगा दूँगी, क्योंकि क्या है ना ऊपर से दिखाई देती है। तो ये भी मैंने लगा दी है इस तरीके से। और इसको जो ऊपर की साइड है इसका जो मुंह बोलेंगे हम, उस पर भी प्रॉपर शेप देना है इसको। जैसे क्या है ना बॉटल कभी कभी क्या होता है ऊंची नीची कट जाती है, तो वाइट सीमेंट से हम उसको पूरा फिल करके कर सकते हैं। तो इस तरीके से मैं पूरा इसको मुंह की जो शेप है वो दूंगी। और इसको जो नीचे जैसे कहीं कहीं गड्ढे हैं या ऊंचा नीचा है वहाँ पे वाइट सीमेंट लगाऊंगी। तो अभी मैं फिनिशिंग देने वाला दे रही हूँ, अभी फाइनल फिनिश है ये। तो फाइनली देखो ये सूख के तैयार हो चुकी है अच्छे से। और ये मैंने लिया है, इसको हम सैंड पेपर भी बोलते हैं और या फिर हम बोलते हैं रेगमार भी बोलते हैं। तो वही पेपर ले लिया है मैंने और इससे इसकी घिसाई होने वाली है अभी अच्छी खासी, क्योंकि घिसाई होने से क्या होगा कि एकदम ये चिकना हो जाएगा। तो जो ऊपर मैंने जो इसके फेस पे सीमेंट लगाई थी तो ऊपर से भी मैं पहले घिस देती हूँ, जिससे कि सारे जो कॉर्नर हैं वो एकदम शेप में आ जाएं। और अब मतलब इसको बहुत ज़्यादा दबाना नहीं है, सूख गया है प्रॉपर, लेकिन फिर भी क्या हल्के हाथ से ही करें, ऐसा ना हो दबाएं और चटक वटक जाए। तो ये देखो अच्छे से मैंने इसको पूरी अच्छे से घिसाई कर ली है और देखो कितनी सारी सीमेंट नीचे निकली हुई पड़ी है। तो इस तरीके से करना है। और अब मैं इस पर डिज़ाइन काट लूँगी। ये डिज़ाइन भी मैंने myintro से ही कॉपी किया है वैसे, और बस हाँ कलर चेंज कर दिए मैंने अपने अकॉर्डिंग। तो वाइट सीमेंट पे ना पेंसिल बहुत अच्छा काम कर रही थी, तो मैंने ये ऊपर टेप लगाया है, इसका जो फेस है इस पर जो टेप होता है वही, और ऊपर से मैंने ये प्रकार रखी और उसकी हेल्प से मैंने ये दो सर्कल बनाए, ठीक है। और पूरा डिज़ाइन मैंने पहले पेंसिल से कर लिया है और फिर इसको मैंने एक्रेलिक ब्लैक कलर और ब्रश से आउटलाइन करी है इसकी। तो फाइनली ये हो गया मेरा तैयार। और अब मैं इसमें जो ऊपर वाला जो राउंड है ना, जो ऊपर वाला सर्कल है, उसमें मैं करने वाली हूँ ब्लैक।
तो थोड़ा सा इसको ना लाइट कर लेती हूँ कलर को, तो इसीलिए मैं इसमें वाइट कलर मिक्स कर देती हूँ। प्रॉपर मैं ब्लैक नहीं कर रही हूँ, थोड़ा सा लाइट। तो इसमें वाइट कलर मिक्स करके और पूरा ऊपर में, ऊपर की जो साइड है उस पर ब्लैक कलर कर देती हूँ पहले। तो और ये ना ऊपर जो जो मैंने जो बॉटल लगाई थी, जो मुंह बोलेंगे जिसको फेस, उसको मैंने छोड़ दिया है, उस पर मैं करने वाली हूँ गोल्डन कलर। तो इसीलिए मैंने वो वाली जगह थोड़ी सी ऊपर छोड़ दी है। और ये जो मैंने बनाई थी ना डिज़ाइन, इसमें मैंने वाइट कलर कर दिया है। और अभी जैसे वाइट कलर ना थोड़ा सा ये जो मैंने डिज़ाइन बनाई थी ना उसके ऊपर आ, आ गया था, तो फिर से मैंने लाइनिंग कर दी है। फिर एक और लाइन खींच रही हूँ मैं इस तरीके से, दोनों दोनों में खींचना है मेरे को। जो इस तरीके की ये दो डिज़ाइन बनाई है ना मैंने, दोनों में खींचूंगी मैं इसी तरीके से लाइन ड्रॉ कर दूंगी। और अब ये जो दो, दो सर्कल के जो बीच में जगह थी ना, उसमें मैंने इस तरीके से तीन तीन लाइन ड्रॉ करी हैं। और मैंने क्या किया ना, पहले वाइट कलर करना मैं भूल गई थी, क्योंकि मैं इसमें गोल्डन करने वाली हूँ। जो तीन तीन जो मैंने ये लाइन ड्रॉ करी है ना, इनके बीच में जो जगह काफ़ी है, इसमें मैं गोल्डन कलर ही करने वाली हूँ। तो जो तीन जो मैंने लाइन ड्रॉ करी है, इनके बीच में थोड़ी थोड़ी जगह थी, तो इसीलिए मैंने ना इस पर बाद में वाइट किया। आप चाहें तो पूरे ही सर्कल में इसमें वाइट पहले कलर वाइट कर दें, तो मैं भूल गई थी इसीलिए मैंने बीच बीच में कर दिया है। और ये ऊपर की साइड तो मैंने गोल्ड ये गोल्डन से कर दी है। और अब ये नीचे की जो साइड है ना, ये जो दूसरा वाला सर्कल है, दोनों सर्कल के जो बीच में जो जगह है ना, उस पर मैं गोल्डन कलर कर दूंगी।
तो पूरा इसी तरीके से। और इन ये जो तीन जो मैंने लाइन ड्रॉ करी है, इनमें कुछ भी नहीं करना है अब। तो ये हो चुकी है। और अब ये जो डिज़ाइन बनाई थी मैंने, इन दोनों में, इस नीचे वाली में और ऊपर वाली में, दोनों में ही मैंने गोल्डन कलर कर दिया है। और नीचे ना अब ये जो है लाइन जो मैंने दो ड्रॉ करी थी, इसमें इस तरीके से डंडे थोड़ा गैप गैप करके एक लाइन और ड्रॉ करनी है, मतलब प्रॉपर लाइन नहीं, थोड़ा सा गैप दे दे के इस तरीके से। आप चाहें तो डिज़ाइन चेंज भी कर सकते हैं, आप अपनी पसंद की डिज़ाइन भी बना सकते हैं इस पर। तो ये मैंने अब देखो ये इस तरीके से डिज़ाइन बनाई है। तो मैंने पहले ये पेंसिल से बनाई और फिर मैंने इस पर ये ब्लैक कलर से कर दिया है इस तरीके से। अब मैं इसमें कलर करूँगी। तो जो मैंने ऊपर फ्लावर बनाया है पत्ती में, तो मैं ये पिंक कलर करूँगी और बाद बाकी जो आ, सर्कल बनाया है मैंने, दो सर्कल टाइप के हैं, उसमें मैं ये ग्रीन कलर करूँगी। तो ये वाला डिज़ाइन चाहें तो आप चेंज कर सकते हैं, मेरी बहुत अच्छी ड्राइंग नहीं है, बट हाँ मैं काम चल जाए उस तरीके से कर लेती हूँ। तो ये देखो हो चुकी है। अब मैं पिंक कलर, एक्चुअली मैं क्या कर रही हूँ ना, एक साथ जो भी कलर का काम है ना, एक कलर का वो पहले फिनिश कर देती हूँ, तब दूसरा कलर उठाती हूँ, तो उससे आसानी भी हो जाती है, क्योंकि बार बार ब्रश भी साफ़ करना नहीं पड़ता। जैसे कि मैंने पहले ब्लैक ब्लैक कलर का काम किया तो पहले पूरा मैंने ब्लैक कलर का काम किया, तो अब और फिर मैंने दूसरा गोल्डन किया तो पूरा पहले गोल्डन ख़त्म कर लिया, तब मैंने दूसरा कलर को लिया, क्योंकि फिर बार बार धोने पड़ रहे थे ब्रश। और ये नीचे ना मैंने जो ये देखो छोटे छोटे से ये खाने टाइप में बनाए, इनमें भी मैंने अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट कलर फिल किए हैं। और अब मैं रेड कलर से इस तरीके से जो मैंने गोल्डन कलर जो भरा था ना इसमें, इस तरीके से छोटे छोटे से सर्कल बना दूंगी। आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, बट ये क्योंकि मैंने पूरा डिज़ाइन मैंने myintro वाले जो myintro पे मिल रहा है ना ऐसा, उससे लिया है, तो मैंने पूरा ही कॉपी किया है। तो इस पे भी मैं बीच बीच में ये जो यहाँ पे भी मैं इसी तरीके से बिंदी रख दूंगी, जहाँ ये जो खाने ना इनका जो जॉइंट है उस जगह। तो ये भी हमारा तैयार हो चुका है। और मैं बताऊं आप लोगों को ये myintro पे कितने का मिल रहा है, ये मिल रहा है myintro पे सेवन फिफ्टी का। और मैंने ये और घर पे बनाने में इसमें बहुत ज़्यादा कॉस्ट नहीं लगी होगी, साठ सत्तर रुपये में आई थिंक तैयार हो गया होगा। तो आप लोग मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना आप लोग को कैसा लगा। बट मैं जो भी Flower Pot बनाती हूँ ना, वो नेक्स्ट मेरे को ज़्यादा अच्छा लगने लगता है। तो अब बारी है, मैं नीचे ना लाइट कलर चाहती थी, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे ये मैंने सिल्वर कलर लिया है, तो पूरे पे मैंने सिल्वर किया है। पहले मैं मेरे को वाइट करना चाहिए था, बट क्योंकि मैंने डायरेक्ट ही सिल्वर किया, तो इसीलिए मैंने सिल्वर के ना दो कोट किए हैं।
अगर आप नीचे वाइट कर लेते हैं ना, क्योंकि क्या था ना, मैंने पेंसिल से काम किया था तो ये काफ़ी ज़्यादा इस पर ना ब्लैक ब्लैक मार्क टाइप के हो रहे थे, तो वो मैंने सिल्वर कलर किया, उससे एक बार में नहीं गया, तो इसीलिए मैंने दो कोट किए हैं सिल्वर कलर के। तो ये हो गया है तैयार पूरा बन के। अब थोड़ा सा इस पर शाइनिंग देने के लिए मैं कर रही हूँ ये क्लियर वार्निश, क्योंकि इससे ना इस पर थोड़ी सी शाइनिंग आ जाती है उस, इसीलिए, क्योंकि फिर उस, उससे क्या होता है ना, एकदम लगता है जैसे कि मार्केट से ख़रीदा हुआ है और ये वाइट सीमेंट का नहीं है, ऐसा लगता है फिर। तो देखो चमक आ गई ना, फाइनली बस बन के तैयार हो गया है। गाइस अगर आप लोगों को मेरा ये DIY पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलना। और आपको पसंद आया हो तो कमेंट करके ज़रूर बताना आप लोग को कैसा लगा और क्या आप लोग बनाने वाले हैं ऐसा। तो बस ये वार्निश करके मैं इसको ओवरनाइट सूखने के लिए रख दूँगी और बस हमारा ये Flower Pot बन के तैयार हो गया है। गाइज़ आप लोग को कैसा लगा कमेंट करके मेरे को ज़रूर बताना आपको कैसा लगा ये वाला Flower Pot.